दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज हम बहुत ही खास वीडियो बना के लाए हैं और आपकी काफ़ी सारे क्वेश्चन का आंसर हम देने का प्रयास कर रहे हैं, इसलिए वीडियो को अंत तक देखें, काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा वीडियो आपके लिए। और वीडियो शुरू करें उससे पहले मैं आपसे निवेदन करता हूं कि अगर आपने हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन में चैनल का लिंक दे रखा है, वहां आप चैनल को ज्वाइन करें। साथ ही जो हमारा यूट्यूब चैनल है उसे सब्सक्राइब करें, वीडियोस पे कमेंट करें, वीडियोस को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और बेल आइकन प्रेस करें ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिल सकें। दोस्तों reet level 1 व reet level 2 की क्लासेज के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक देख सकते हैं आप। साथ ही first grade classes, psychology classes, psychology MCQs के लिए भी आपकी डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखे हैं, वहाँ पे जाके आप डिस्क्रिप्शन में ये सब देख सकते हैं। यही चीज़ वापस बता रहा हूँ दोस्तों, reet level 1 2 के लिए आप डिस्क्रिप्शन में लिंक देखें। आप एक बार डिस्क्रिप्शन में अवश्य जाएं, डिस्क्रिप्शन पे जाने से आपको और भी काफ़ी सारे महत्वपूर्ण वीडियोस मिलेंगे। तो दोस्तों जैसे कि ये खबर हमने 2-3 दिन पहले अपडेट करी थी कि रीट परीक्षा अगले साल होने की संभावना है और अभी जो राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड है बोर्ड है वो विभिन्न प्रकार के कार्यों में, में लगा हुआ है, इसलिए उसको समय नहीं मिल रहा। तो दोस्तों मैं आपको एक बात क्लियर कर देता हूँ कि राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने पहले भी जो पेपर जनवरी में ही कर फरवरी में करवाए थे दोनों बार, तो उस समय भी यही परिस्थितियाँ होती थी। मात्र दो चीज़ें इस बार नई है, एक तो केंद्रीय जो प्रतिभा खोज है, दूसरी राज्य प्रतिभा खोज है। उसके अलावा ऐसा कोई दूसरा बर्डन है नहीं राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड को। फिर भी देखो कि अभी तक राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड को राजस्थान सरकार की तरफ से कोई आदेश नहीं मिला है, इसलिए ये सब बातें हो रही है। तो अब संभावना यही है कि अगले साल जून जुलाई के बाद आपके जो है रीट की परीक्षा होगी, इसलिए हम इस वीडियो में सब चर्चा करेंगे। तो दोस्तों क्या पेपर जुलाई के बाद होगा, जुलाई 2020 के बाद? तो दोस्तों मैं एक बात आपको बता दूं कि अभी राज्य सरकार ने माध्यमिक शिक्षा बोर्ड को कोई निर्देश नहीं दिए हैं। अगर राजस्थान सरकार माध्यमिक शिक्षा बोर्ड को ये निर्देश देती है कि आपको फरवरी 2020 में या मार्च 2020 में पेपर कराना है, तो फिर माध्यमिक शिक्षा बोर्ड को जैसे तैसे करके समय एडजस्ट करके पेपर कराना होगा। लेकिन जब तक सरकार के निर्देश नहीं मिलते तब तक माध्यमिक शिक्षा बोर्ड पेपर अगले साल कराएगा, क्योंकि अभी तक कोई नोटिफिकेशन जो है नहीं निकला है और न ही राज्य सरकार ने माध्यमिक शिक्षा बोर्ड को निर्देश दिए हैं। इसलिए पेपर जुलाई के बाद होगा या पहले होगा तो ये हंड्रेड परसेंट तो श्योर नहीं है। फिर भी अभी जो परिस्थितियाँ हैं, क्योंकि अभी इलेक्शन भी है और दूसरे कार्यक्रम भी रहेंगे, तो उस अनुसार देखा जाए तो पेपर होने की भी संभावना एक नहीं है और जुलाई 2020 के बाद होने की ही संभावनाएं हैं, क्योंकि सरकार जब निर्देश देगी तभी पेपर होगा। तो दोस्तों, दूसरा प्रश्न हमने लिया है, पेपर जुलाई 2020 में होने से हानि। तो दोस्तों, जो लोग रीट की तैयारी कर रहे हैं पिछले काफ़ी लंबे समय से और जिन्होंने रीट की कंप्लीट तैयारी कर ली है या जो पिछले साल एक दो नंबर से रहे हैं, उन अभ्यर्थियों के लिए काफ़ी बड़ी नुकसान की बात है, क्योंकि उन लोगों ने तैयारी कर ली और पेपर होने की कोई संभावना नहीं है, रीट आने की कोई संभावना अभी वर्तमान समय में है नहीं। तो तो उन लोगों के लिए बड़ा नुकसान रहेगा। साथ ही जो व्यक्ति कोचिंग कर रहे हैं, जो कोचिंगों में फ़ीस जमा करा चुके हैं या जो कोचिंगों में सिलेबस पूरा कर चुके हैं या जो सिर्फ रीट डिपेंडेंट हैं, क्योंकि जिनकी बीएड हुई है और जिनके एमए नहीं है वो फर्स्ट ग्रेड का पेपर दे नहीं सकते, इसके लिए उनको भी ये नुकसान है, क्योंकि अभी दूसरा विकल्प है नहीं, क्योंकि सेकंड ग्रेड की भर्ती अभी दिख नहीं रही, क्योंकि 2018 की भर्ती भी अभी ऑन गोइंग है, चल रही है, उसमें भी अभी ज्वाइनिंग नहीं दी है। तो जब 2018 की भर्ती सेकंड ग्रेड की हो रही है तो सेकंड ग्रेड इन फ्यूचर अभी निकट भविष्य में है नहीं, नज़दीक हो सकता है बाद में आए, और फर्स्ट ग्रेड के एमए के बिना दे नहीं सकता। तो उन लोगों के लिए बड़ा नुकसान है जो बीएड कर चुके हैं लेकिन एमए नहीं है और वो रीट डिपेंडेंट है, तो उन लोगों के लिए बड़ा नुकसान है। साथ ही उन लोगों के लिए जिन्होंने तैयारी कंप्लीट कर ली है उन लोगों के लिए भी नुकसान है। तो दोस्तों, कौन नए लोग शामिल होंगे? तो दोस्तों, इसमें वो लोग शामिल होंगे जिनके इस साल बीएड फाइनल ईयर है। इस साल बीएड फाइनल ईयर जिनके है उनके अगले साल जुलाई अगस्त तक रिजल्ट आ जाएगा, और रीट की भर्ती अगर जुलाई अगस्त के बाद होती है या जुलाई के अंदर फॉर्म निकलते हैं तो भी दो ढाई महीने का समय मिलेगा। तो जो लोग इस साल बीएड फाइनल ईयर में हैं उनके लिए बड़ा अवसर है। वो लोग जो है वो इस कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के अंदर शामिल होंगे और अपनी योग्यता का प्रदर्शन करेंगे। उसमें से करीब करीब एक लाख लोग हर साल नए बीएड वाले शामिल होंगे और बीएसटीसी के भी लोग शामिल होंगे जो फर्स्ट ईयर में हैं। तो उन लोगों के लिए बहुत बड़ा अवसर है जो बीएड फाइनल ईयर में हैं या बीएसटीसी फाइनल ईयर में हैं, उनको अपनी तैयारी को अंतिम रूप देना चाहिए, उनको आगे तैयारी करनी चाहिए, क्योंकि वो जब वैकेंसी अगले साल आएगी तो उसमें एलिजिबल हो जाएंगे। इस साल वैकेंसी है नहीं, और जिस दिन वैकेंसी का पेपर होगा उस दिन अगर उनके बीएड व बीएसटीसी का रिजल्ट हो चुका होगा फाइनल घोषित, तो वो लोग इस पात्रता परीक्षा में या इस रिक्रूटमेंट में एलिजिबल होंगे और वो नौकरी का दावा प्रस्तुत कर सकते हैं पेपर के जरिए। तो ये बात महत्वपूर्ण है दोस्तों, जो भी बीएसटीसी और बीएड फाइनल ईयर है वो इस जो मैं बात बता रहा हूँ इस पर अमल करते हुए अपनी तैयारी को तैयार शुरू करें। अगर शुरू नहीं करी है तो और आगे तैयारी करें, क्योंकि आप लोग भी इसमें एलिजिबल हो जाएंगे। अगली बात है अब क्या करना चाहिए। तो दोस्तों, आधे रास्ते पे आके वापस जाना उतना ही रास्ता तय करता है जितना आप उस रास्ते पर आए। तो अब आपको करने के लिए आपके पास यही ऑप्शन है कि आप आगे की तैयारी करते रहें, आप तैयारी को छोड़ें नहीं, तैयारी को मूर्त रूप देवें, क्योंकि रीट की जब भर्ती आएगी उस समय आपकी तैयारी आपके बेनिफिट रहेगी। और निरंतर आप रिवीजन करते रहें, निरंतर आप जो है पढ़ाई करते रहें, तैयारी नहीं छोड़नी चाहिए। तैयारी जो आपका शेड्यूल बना रखा है आपने, उस तैयारी के शेड्यूल पे निरंतर चलते रहें, उस तैयारी के शेड्यूल को छोड़ें नहीं, क्योंकि एक बार तैयारी छोड़ने के बाद आपको वापस शुरू से स्टार्ट करना पड़ेगा और जब शुरू से स्टार्ट करोगे आप तो फिर आपके जीरो से स्टार्ट करने जैसी स्थिति आ जाएगी, जो कि काफ़ी चिंताजनक बात है। इसलिए आप दोस्तों, आपने जो शेड्यूल सेट कर रखा है, आप जो कोचिंग पे जा रहे हैं वहाँ निरंतर जाएं और निराश नहीं होएं, हताश नहीं हुए। दोस्तों, कंपटीशन की दुनिया के अंदर ये सब चीज़ें आपको सहन करनी होगी, सबको सहन करनी होती है। इसलिए यहाँ से आप निराश न होने की वजह से एक नई पॉजिटिव एनर्जी के साथ आगे की तैयारी करें। तैयारी करनी चाहिए या छोड़नी चाहिए? दोस्तों, तैयारी किसी भी हालत में छोड़नी नहीं है, क्योंकि आपने काफ़ी सारा लंबा सफ़र तय कर लिया है। अब आप तैयारी छोड़ नहीं सकते। अब आप एक काम कर सकते हो कि अधिक से अधिक रिवाइज़ करें, अधिक से अधिक चीज़ें पढ़ें और आपकी जो चीज़ें छूटी हुई है या आपको जो लग रहा है कि ये हमें कम समझ में आ रहा है, उन पे ज़्यादा फोकस करें, उनको बहुत अच्छी प्रकार से क्लियर करें ताकि वो टॉपिक नहीं छूटे। आप टॉपिक वाइज टॉपिक तैयारी करते रहें, राजस्थान बोर्ड की किताबें पढ़ें और राजस्थान बोर्ड की किताबों के अनुसार आप सारा सिलेबस कंप्लीट करें। राजस्थान बोर्ड की किताबों में भी आपको समय लगेगा, इसलिए आप छठी से लेकर बारहवीं की राजस्थान बोर्ड की जो भी आप संबंधित सब्जेक्ट के हो उसकी तैयारी करें। साइकोलॉजी की बेहतर तैयारी करें, उसके साथ हिंदी इंग्लिश जो आपके सब्जेक्ट, जो भी आपका सब्जेक्ट है उसकी तैयारी करें और सारा सिलेबस एक बार कंप्लीट कर लें, बार बार रिवाइज करें। कंपटीशन पे क्या असर होगा? तो दोस्तों, मैंने जैसा ऊपर बताया, कंपटीशन में नए लोग जुड़ेंगे, बहुत सारे लोग जुड़ेंगे, तो नए लोग जुड़ने से आपके कंपटीशन टफ होगा। जो भी फर्स्ट ग्रेड की तैयारी कर रहा है या 2018 के अंदर जिसने सेकंड ग्रेड की तैयारी करी है, और सब लोगों का तो सिलेक्शन होगा नहीं, उसमें से जो लोग चूक जाएंगे, जो लोग रह जाएंगे थोड़े बहुत नंबरों से, वो भी आपका कंपटीशन बढ़ाएंगे, वो भी आपकी रीट की भर्ती है उसके अंदर लगेंगे, क्योंकि सेकंड ग्रेड का रिजल्ट आ चुका है, उसकी फाइनल वरीयता सूची भी जारी होने वाली है, फर्स्ट ग्रेड के एग्ज़ाम होंगे और अगर एग्ज़ाम पहले हो जाते हैं आपकी रीट के एग्ज़ाम से और रिजल्ट आ जाता है, तो फिर अगर जो जो लोग उसमें असफल हो जाएंगे वो भी रीट की ओर देखेंगे, इसलिए आपके लिए ये काफ़ी समस्या रहेगी। और जो नए लोग हैं बीएड फाइनल ईयर और बीएसटीसी फाइनल ईयर, वो भी आपका कंपटीशन बढ़ाएंगे। तो कुल मिला के आपका जो कंपटीशन है वो बढ़ेगा, इसलिए आप उस बढ़े हुए कंपटीशन को मानते हुए तैयारी करें।
कितने नए लोग जुड़ेंगे? तो दोस्तों, एक साल के अंदर एक लाख नए बीएड धारी निकलते हैं, यानी हर साल, चाहे वो दो साल का हो, तो हर दूसरे साल एक लाख लोग निकलते हैं। तो वो अगर देखा जाए तो रोटेशन के अंदर हर एक साल में एक लाख लोग निकलते हैं, तो आपके एक लाख तो बीएड धारी जुड़ेंगे सीधे के सीधे, नब्बे हज़ार बीएड धारी जुड़ेंगे और कुछ लोग बी एस टी सी धारी जुड़ेंगे। तो आपके लिए बड़ी तैयारी की बात रहेगी, क्योंकि आपके एक लाख सवा लाख लोग नए जुड़ेंगे या एक लाख दस हज़ार लोग नए जुड़ेंगे, तो आपका कंपटीशन का रेशो बढ़ जाएगा। इसलिए आपको उसके परिप्रेक्ष्य में तैयारी करनी है एवं निराश न होते हुए, हताश न होते हुए आगे अपनी तैयारी को मूर्त रूप देते हुए आपको तैयारी करनी है। दोस्तों, हमने जो क्लासें ली है फर्स्ट लेवल सेकंड लेवल की, उनके डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप देख सकते हो। वह अन्य महत्वपूर्ण खबरों के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।